भोजपुरी सिनेमा में जिस तेजी से फिल्में बन रही है उसको देखते हुए कहा जा सकता है भोजपुरी सिनेमा काफी आगे बढ़ रहा है। लेकिन क्या ऐसा हो सकता है कि कोई भोजपुरी स्टार साउथ के सबसे बड़े स्टार रजनीकांत पर भारी पड़ जाए? दरअसल बीते कई दिनों से इस तरह की चर्चाएं खूब सुनने को मिल रही थी कि pawan singh की फिल्म gadar rajinikanth की हालिया रिलीज फिल्म कबाली पर भारी पड़ रही है। कुछ लोगों ने तो यहां तक कहा है कि मुंबई के कई सिनेमाघरों में जहां गदर हाउसफुल चल रही है तो वहीं कबाली को देखने वाले दर्शकों की संख्या उतनी ज्यादा नहीं है। मगर कई जानकार इसे सिर्फ बड़बोलापन और बेतुकी बहस करार दे रहे हैं, क्योंकि उसका मानना है कि pawan singh और रजनीकांत में कोई तुलना हो ही नहीं सकती। याद रहे कि हाल ही में रिलीज हुई अभिनेता pawan singh अभिनीत फिल्म की तुलना पहले सलमान खान अभिनीत सुल्तान से की गई, मगर इस बार तो एक फिल्म प्रचारक ने गदर की तुलना रजनीकांत अभिनीत फिल्म कबाली से ही कर डाली। उन्होंने लिखा है कि कबाली को भी गदर ने पछाड़ दिया है। वैसे ये प्रचारक साहब इस बात को भूल गए थे कि कबाली ने रिलीज से पहले ही 200 करोड़ की कमाई कर ली थी। यहां यह भी बताते चले कि pawan singh ने अभी तक जितनी भी फिल्में की होगी उन सब के बजट को मिला दिया जाए तो भी 200 करोड़ रुपए पूरे नहीं होंगे। फिर कबाली को कैसे गदर ने पछाड़ दिया, ये बात समझ से परे है। फिलहाल एक बात तो साफ है कि अगर भोजपुरी के पीआरओ ही इस तरह की फर्जी खबरें फैलाते रहेंगे तो भोजपुरी सिनेमा की जग हसाई होना तो लाजमी है। न्यूज रूम से अनुज मिश्रा की रिपोर्ट।